जनपन में हर घर तिरंगा तैयारियों पर नगरायोक्त अविनाज सिंग ने कहा कि पूरे देश में आजादी के 75 वर्ष के उपलक्ष में आजादी का अमरित महोसो धूम-धाम से मनाया जा रहा है तथा आजादी के अमरित महुस्तों के उपलक्ष में 11 अगस से 17 अगस तक पूरे देश में तिरंगा सता के तहत हर घर में तिरंगा फैराया जाएगा इसी करम में गुरगपूर नगर निगम के 110,000 घरों पर तिरंगा वितरण किया जाएगा जिसके लिए सभी तैयारियां पूरी की जा चुकी है इसके साथ ही 11 अगस से 17 अगस तक लगातार प्रतिदिन देशभक्ती की भावनाओं से जुड़े हुए बहुत से कारिकरम आयोजीत किया जाएंगे उन कारिकरमों में तिरंगा, मेराथन, कवी समेलन, संगोष्टी जोकि 130 संगराम, आंजोलन की ज़ल्कियां दिखाती है आयोजीत किया जा रहा है निश्चित रूप से इस परकार के कारिकरम से जिन महापुर्षों की वज़ा से और जिन सोतंता संग्राम सेनानियों की वज़ा से आजादी मिली है नई पिड़ी को उससे परिचे कराने का मौका मिलता है साथे जिस परकार से आजादी हम लोगों को इतनी मुश्किलों से मिली है उसको बरकरार रखने के लिए उसको अच्छुने वा अखंड बनाए रखने में हमें क्या करना होगा उसके लिए भी हमें मार्क दर्शन मिलता है इसलिए गोरकपूर के नागरिकों के माध्यम से अपील करता हूँ कि 11 आगस से लेकर 17 आगस तक अपने घरों में तिरंगा दरूर फैराएंगे और इस कारिकरम में अपने घरों में तिरंगा लगाकर आजादी के अमरित महसो कारिकरम में भाग लेंगे इस सम्मन्द में गोरकपूर नियुस से बात करते वे नगर आयुक्त अविनाज सिंग ने कहा बड़े ही जो सो खरोष के साथ मनाया जा रहा है नगर निगम गोरकपूर ने भी पूरे नगर निगम छेत के बीतर लगबग एक लाग दस हजार घरों को तिरंगा रास्टी ध्वज उपलत कराने का संकल्प लिया है और उसके लिए समस्त आफ्श्यक करवाई पूरी की जा इसके साथी साथ 11 तारिक से लेकर 17 तारिक तक लगातार प्रती दिन देजभक्ती की भावना से जुड़े विए तमाम कार्यक्रम जो है आयुजित किये गए हैं उन कार्यक्रमों में तिरंगा मैराथन देजभक्ती से भरा हुआ कभी सम्मेलन संगोस्थी अनिक कार्यक्रम जो की संथा संग्राम आंदोलन की जलकिया दिखाते हैं आयुजित किये जा रहे हैं और निश्चे दुरुप से इस प्रकार के कार्यक्रम से हमको जिन महापूर्सों की वज़ा से जिन संथा संग्राम से नानियों की वज़ा से आजादी मिली है नव पीड़ी को उसे फर्चा कराने का मौका मिलता है साथी साथ किस प्रकार से जो आजादी हमें इतने मुश्किलों से मिली है उसको बारकरार रखने के लिए उसको अख्छोण और अखंड बनाए रखने में हमें क्या करना होगा उसके लिए भी एक मारदर्सन मिलता है एक प्रणा मिलती है तो निश्चित रूप से मैं अपने गुरापूर के समस्वानित नागरिकों से आपके चैनल के मार्जन से अंदोध करना चाहूँगा कि 11 तारिक से लेकर 17 तारिक तक अपने घरों में तिरंगार का राष्टी द्वज अवस्य फाराएं और इस राष्टी कारिक्रा में स्वरोकार होकर देश के प्रती अपनी निश्ठा को सब के सामने प्रदर्सित करें अगर तिरंगा राष्टी में किसी राकार के कोई दिक्कत होती ही मिलने में या किसी एंसमार समस्य में हम लोग अपने प्रतेक पारसदों साथियों को बड़ी संक्या में जंडे दे रहे हैं जिससे कि वो तिरंगा दे रहे हैं जिससे कि वो अपने वाड के समस्त घरों में उन तिरंगा धोजों को फढ़ा सकें लेकिर इसके बाव जूर अगर किसी कोई दिकत होती है ति नगर निगम आकर अपन अगर आयुट साहब जिनको गिनोडर दिकारी बनायेगा उन से विलकर वो अपनी समस्या का समधान करा सकते हैं एक बर पुना मैं सभी से लोगों से अपील करूँगा कि आजाद्ये के 75 वर्थ में हर घर तिरंगा कारिक्रम में अपने घर पर तिरंगा लगा कर इस कारिक्रम को फूरूरूप से सफ़ दनाएं